लोहरदगा में फायर सीजन में जंगल को आग से बचाने के लिए वन विभाग ने तयारियां पूरी कर ली है वन मंडल लोहरदगा के अधीन आने वाले जंगलों की सुरक्षा करने के लिए हर ब्लॉक में फायर प्रोडक्शन टीम का गठन किया जा रहा है या टीमें अपने अपने ब्लॉक के जंगल उपर नजर रखेंगी इससे जंगल में लगने वाली आग को भड़कने से पहले की बुझाने का प्रयास होगा इसके अलावा टीमें जंगल में आग लगाने वाले शरार्ती तत्वों पर भी पैनी नजर रखेंगी अगर कोई जंगल में आग लगाता हुआ पकड़ा गया तो वन विभाग उसके खिलाफ पुलिस में केस दर्च करवाएगा ताकि दोशी को कड़ी सजा हो सके इसके अलावा जंगल को आग से बचाने के लिए फायर कंट्रोल केंद्र भी बनाया जा रहा है दरसल जंगल के आसपास बसने वाले ग्रामिन इस सीजन में महुआ चुन्ने को लेकर महुआ पेड़ पास छाणियों और पत्तों की सफाई को लेकर आग लगा देते हैं अभी बड़े प्रेमाने पे आग की घड़ना ही पाय जा रही है जिसमें 99 परसंट योगदान जो है या महुआ चुन्ने वाले ग्रामियों के द्वारा हो रहा है वे लोग अपना मेहनत बचाने के लिए पत्ता बहार में जो मेहनत है वो मेहनत बचाने के लिए सुखे पत्तों में आग लगा देते हैं ताकि उनको महुआ चुन्ने में असानी हुआ इस क्रम में जंगल के छोटे जॉढब जारी और पौधे नस्ठ होते ही हैं साथ में जीव जन्तू भी नस्ठ हो रहे हैं और जमेन भी शूथ जा रही है जिसे अगले आने वाले सीजन में जो छोटे पौधे और राकिरतिक पौधे उगते हैं वो भी नहीं होगा और जल अस्तर का भी इस पर आसर पड़ता है वह अभी कम हो जाता है आग लगने से तो इस तरह की सारी घटना है सारे लॉस जो है एक कुछ ग्रामिनों के लापरवाई से हो रहा है या बंद होना चाहिए महुआ चुनने वालों की संख्या हर एक ग्राम में 5-10 परतिसत होती ह लोगों से अपील क्या करें अपील है कि जब आग लगे तो हमें बंद हाग को तुरत सुचित करें उसके बाद जब टीम जाए या टीम जाने में देर हो तो आप लोग सुए आग बुझाए और जो लोग आग लगाए हैं उनका नाम जानते हो तो चीक है नई भी अगर जा जाएगा और जो आग लगाएंगे उन्हें दंडित किया जाएगा यह पूर में नहीं होता था लेकिन इस बार हम लोग करेंगे क्योंकि ग्रामिल जो आग लगाने वाल है समझने के लित्यार नहीं है उनकी मुर्वता से बहुत लोग को नुक्सान हो रहा है प्रयावन को अपने राजिस जूड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले